ये कोका कोला की बोतल खरीद के कोका कोला को गिलास में लेके चम्मच से पीने वाला आदमी इतनी समझदारी की बात कर रहा है? इसको अंडरवियर और अंडर वाटर में अंतर नहीं पता था, आज ये इतनी समझदारी की बात कर रहा है। मुझको गाली देने लगे। अब मैं यार देख के मैं हैरान कि मैं वहां पे उनसे पूछा था कि आप मेरी वीडियोस देखते हैं क्या, तो उन्होंने बोले नहीं। जय श्री राम। दोस्तों, अगर आपको यूट्यूबर बनना है ना तो आपको इस वीडियो को अच्छे से ध्यान से देखना है। और मैं एक बात आपको बताना चाहूंगा, केवल यूट्यूबर नहीं, अगर आपको अपनी लाइफ में ग्रो होना है ना तो भी आपको ये वीडियो देखनी चाहिए। देखिए दोस्त, अगर आप जीवन में अपने ऊंचा उठना चाहते हैं, बहुत कुछ पाना चाहते हैं, तो आपको समझदारी विकसित करनी पड़ेगी। समझदारी विकसित कीजिए और इस मतलब इस पृथ्वी से आप इस ऑर्बिट से ही बाहर चले जाइए। क्यों? क्योंकि आप अगर यहाँ रहेंगे ना इस पृथ्वी पे, तो कहीं गुरुत्वाकर्षण बल, कहीं उत्प्लावन बल, तो कहीं प्लांक बल और ये बल वो बल सब लगता रहेगा। लेकिन आप ऑर्बिट से ही बाहर चले जाइए, लोग आपको कुछ बोल ही ना पाए, है ना। पृथ्वी पर रहेंगे तो लोग आपको परेशान करेंगे। तो समझदारी आपको विकसित करना पड़ेगा। दुनिया की पचड़न से बाहर निकलिए, समझदारी विकसित कीजिए। लोग आपको देखें और बोले कि यार ये इतना समझदार कैसे हो गया, ये कोका कोला की बोतल खरीद के कोका कोला को गिलास में लेके चम्मच से पीने वाला आदमी इतनी समझदारी की बात कर रहा है, ऐसा कैसे यार। लोगों को ऐसा लगना चाहिए। लोगों मतलब वो ये देखिए, समझदारी समझदारी ऐसी चीज़ है ना कि आप अंदरूनी बदलाव कर रहे हैं अपने अंदर। अब मानिए आप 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 जिम जा रहे हैं, मानिए आप रनिंग करने जा रहे हैं, मानिए आप डाइट पे हैं, तो जितना भी इससे जो भी कुछ आप अचीव करोगे तो वो लोगों को दिखेगा। वो बाहरी चीज़ है कि लोग देखेंगे हाँ यार पतला हो गया थोड़ा, हाँ इसकी बॉडी अच्छी शेप में आ रही है, बाइसेप्स बन गई, ये सब हो गया, हाँ मतलब बॉडी का शेप अच्छा हो गया। लेकिन समझदारी, आप अंदरूनी विकास कर रहे हैं, लोगों को दिख नहीं रही है, लोग आपको देख के हैरान हो रहे हैं, लोग हैरान परेशान हो रहे हैं, यार कैसे ऐसे यार, इसको अंडरवियर और अंडर वाटर में अंतर नहीं पता था, आज ये इतनी समझदारी की बात कर रहा है। लोग इतना हैरान होंगे और लोग जब आपके आपको देख के हैरान होने लगेंगे ना, परेशान होने लगेंगे ना, आपको देख के जलने लगेंगे ना, तो आप समझ जाओ आपका विकास हो रहा है और आपको ऐसा बनना है। देखिए एक एक कोट है कि be a drug and let the world die for you. आपको ऐसा बनना है, लोगों को होने दो परेशान, आपको अपनी केवल समझदारी विकसित करना है। आप अब सोच रहे होंगे समझदारी कैसे विकसित करें, क्या है ये समझदारी, तो मैं आपको बताना चाहूंगा। देखिए दोस्त, इस पृथ्वी पे ना आपको लोग भटकाने के लिए आए हैं, आपको परेशान करने के लिए आए हैं, लेकिन आपको परेशान नहीं होना है। किसी भी स्थिति में, किसी भी परिस्थिति में आपको अपना मन शांत रखना है। आप यूट्यूब पे आए हैं या फिर आप अपने आ, मतलब रियल लाइफ, आप ऑफलाइन लाइफ जी रहे हैं। यूट्यूब पे आने के बाद आप वीडियोस अपलोड करते हैं, बहुत ज़्यादा आपको हेट मिलता है। यहाँ पे भी आप, अरे सर मेरे रिश्तेदार परेशान करते हैं, सर चाचा ख़राब हैं, सर मम्मी सॉरी मामी अच्छी नहीं है, सर बुआ अच्छी नहीं है, सर जीजा जी अच्छे नहीं है, सर मौसा अच्छे नहीं है सर, मौसी अच्छी नहीं है सर, मतलब लोग, वो उनका कर्म है सर, वो करेंगे, आप उससे परेशान मत होइए। लोग आपका अपोज करेंगे, लोग आपका विरोध करेंगे, लोग आपको गाली दे देंगे, आपको परेशान करने के लिए, आपको भटकाने के लिए गाली दे देंगे, और आप फिर उनके पीछे पड़ जाओ, और यार इसने ऐसा बोला। भटकना नहीं है। आपको एक स्टोरी सुनाता हूँ। मैं एक बार अपने रिलेटिव में गया था, गांव गया था, तो जैसे ही मैं वहाँ पहुँचा तो पहुँचते पहुँचते मुझको एक सज्जन व्यक्ति मिले। तो मैंने, मैं तो हर किसी को सज्जन मानता हूँ, हर किसी में मैं अपने श्री राम जी को देखता हूँ, है ना। तो मैंने उनसे पूछा कि आप मेरी वीडियोस देखते हैं? तो उन्होंने तुरंत बोल दिया बिना कुछ सोचे समझे, नहीं। मतलब नहीं, तो बोले नहीं। अच्छा ठीक है, बातें हुई बढ़िया, चार पाँच घंटे हमने साथ में बिताए। उन्होंने कुछ क्वेश्चंस पूछे मुझसे, मैंने कुछ आंसर्स दिया, मैंने कुछ क्वेश्चंस किया, उन्होंने कुछ आंसर्स दिए, मुझको अच्छा लगा, चलिए ठीक है। और जब मैं वापस घर आ गया तो शायद उनको आ, मैंने आ, मतलब उनकी मुताबिक आंसर नहीं किया हूँ जो वो सुनना चाहते थे, उनको शायद बुरा लगा, लेकिन मैंने सच्चाई बताया था। तो उसके बाद उन्होंने जो किया <laughs> वो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ। उन्होंने किया क्या कि मेरी वीडियोस के नीचे कमेंट करने लगे। मेरे तीन चार चैनल्स हैं और एक चैनल पे नहीं, तीन चारों चैनल्स पे उनके कमेंट्स आने लगे, मुझको गाली देने लगे। अब मैं यार देख के मैं हैरान कि मैं वहाँ पे उनसे पूछा था कि आप मेरी वीडियोस देखते हैं क्या, तो उन्होंने बोले नहीं, और कमेंट आ रहा है हर वीडियो पे। अपने अपने नाम से भी कमेंट किए, फिर दूसरी आईडी बना के दूसरे के नाम से कमेंट किए, मुझको गाली प्लस मेरी मम्मी को गाली। मेरा एक फ्रेंड, अरे यार तुम कैसे हो यार, तुम्हारी मम्मी को गाली दे रहा है वो सामने वाला, तुम कुछ बोल नहीं रहे हो। मतलब मैं क्या बोलूं, वो वो बोलता तुम तुम मेरे को नंबर दो, मैं मैं उससे बात करता हूँ। मेरा दोस्त मतलब एकदम हाइपर हो गया, बोला रुको मैं उसको समझाता हूँ। <laughs> मतलब नहीं यार चिंता मत करो, समझाने की ज़रूरत नहीं है। लोग जब परेशान होते हैं ना तो आपको गाली देते हैं, आपको इसमें भटकने की, कोई गाली दे रहा तो क्या चिपक जा रहा है क्या? मैं तो यही मानता हूँ। और वैसे भी जिसके पास जिस चीज़ का भंडार रहेगा ना वो वही चीज़ देगा। एक कुआं है, कुएं में से आप जब कभी बाल्टी डाल के निकालोगे पानी ही निकलेगा। जिसके मन में गाली भरी रहेगी कभी भी कभी भी उसके मन से गाली ही निकलेगी। तो परेशान नहीं होना है आपको, समझदार बनिए आप। आज मुझको यूट्यूब पे उतना ज़्यादा हेट तो नहीं मिलता है, लेकिन कई बार मिल जाता है। मैं कुछ नहीं करता हूँ, शांति रहता हूँ, शांत, एकदम शांत। कई बार मेरे मेरी सिस्टर मुझको बोलती है यार, तो मतलब मुझको मुझको अपने आप में फीलिंग आती है, कभी लगता है कि मैं संत आदमी बन गया हूँ बिल्कुल, कोई कुछ भी बोले अपने को कोई टेंशन नहीं है। तो कई बार मेरी सिस्टर ही मुझसे बोलती है कि तुम्हारे जैसा मन शांत मुझको रखना है, लेकिन मैं रख नहीं पाती हूँ। वो भी शायद धीरे धीरे मेरे साथ रह रह के सीख जाएगी। तो इस वीडियो के ज़रिए मैं आप, पहले मैं ऐसा नहीं था, अभी मैं थोड़ा मतलब ये नहीं बोल रहा हूँ कि मैं बहुत ज़्यादा समझदार बन गया हूँ, लेकिन मैं अभी धीरे धीरे अपनी समझदारी डेवलप कर रहा हूँ, तो विकसित कर रहा हूँ। आपको भी ये चीज़ करनी पड़ेगी। लोग देखो, कभी भी ना कठपुतली मत बनो किसी के हाथ की, कि अगर अगर मान के चलिए कोई आपको, आप रास्ते में चल रहे हो, कोई आपको गाली दे दिया, तो इसका मतलब तो ये हुआ कि आपका अपने ऊपर ही कंट्रोल नहीं है ना, आप उसके हाथ की कठपुतली हो। रास्ते में चल रहे हो, इसने आपको गाली दिया, जिस जो भी चीज़ की गाली दिया, आप इसके पीछे दौड़ने लगे। मतलब क्या हुआ, आपको ये कंट्रोल कर रहा है, ये जब तक कुछ नहीं बोला आप कुछ नहीं कर रहे थे, इसने गाली दिया आप इसके पीछे दौड़ने लगे। नहीं दोस्त, समझदारी विकसित करो, यूट्यूब पे काम करो, समझदार रहो, अच्छे से काम करो। कौन क्या बोल रहा है, भटकाव बहुत ज़्यादा है आज यूट्यूब पे, तो भटको मत, आराम से वीडियोस बनाओ, आराम से आप ग्रो होगे। जीवन में भी, रिश्तेदारी में भी, पड़ोस में भी, कोई भी, जितने भी लोग आपको गाली देते हैं उनका धर्म है सर, वो गाली देंगे। मतलब <laughs> जिसको जो करना है आप करने दीजिए, आप केवल अपना काम कीजिए। आप दूसरों के लिए जब वो अपना धर्म नहीं छोड़ रहे हैं तो आप क्यों उनके लिए अपना धर्म छोड़ रहे हो, है ना। वो तो गाली देंगे ही देंगे, आप क्यों उसके पीछे परेशान होगे। आई होप कि इस वीडियो के ज़रिए मैं आपको जो समझाना चाहता हूँ आप समझे होंगे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, और मिलता हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में। श्री सीताराम। एक चीज़ मैं बोलूँगा कि दोस्त थोड़ा सा धार्मिक बनिए, पूजा पाठ कीजिए। देखिए आप, आपको मैं एक बात बताना चाहूँगा, आज आप जितने भी वर्ष के हैं, हो सकता है 20 वर्ष, 18 वर्ष, 15 वर्ष के होंगे, हो सकता है कोई कोई आ, मेरे भाई बहन 30 वर्ष के भी होंगे, 25 के भी होंगे, अलग अलग एज फैक्टर है, 30 के अंदर ही होंगे, मुझको चीज़ें पता है। अब आप, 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 आप अपने दादाजी को देखिए, नानी जी को देखिए, नाना जी को देखिए, जब वो 70 में होते हैं, 50 में, 60 में, जितना ऊपर जा, 50 के बाद आप गिन, गिनती गिनना शुरू कीजिए, जब भी आप उनको कभी देखेंगे भगवान जी का नाम लेते रहते हैं, कई लोग गाना सुनते रहते हैं, जब हरे राम हरे सीता राम उठे तो कुछ बैठ रहे हैं खाने तो कुछ मतलब नाम ले रहे हैं भगवान जी का, हर जगह भगवान जी का नाम लेते हैं। तो वो कब कब नाम लेना शुरू करते हैं? 50-60 के बाद। तो मैं आपको बोलता हूं कि आज से ही नाम लेना शुरू करो ना, आज से ही राम नाम जपा करो। जब कभी भी आप घर में खाली बैठें, राम राम सीता राम सीता राम सीता राम जपिए। गाड़ी पे कहीं जा रहे हैं, गाना सुनने की बजाय सीता राम सीता राम जपते रहिए, श्री राम जी का गाना लगाइए, भजन लगाइए। डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दूंगा, मैं डेली, लगभग डेली, डेली तो नहीं, लगभग लगभग हर दिन सुनता हूँ श्री राम जी की वो Shree Ram Amritwani है, मजा आता है सुन के। तो ये सारी चीज़ें सुनिए, इससे आपको फ़ायदा मिलेगा। आप कभी भी जीवन में इन्वेस्टमेंट करते हैं, है ना, बोला जाता है इन्वेस्टमेंट जितनी जल्दी शुरू करें आगे आपको उतना ही ज़्यादा रिटर्न मिलेगा। तो जब आप भगवान श्री राम जी का नाम जपना है, श्री राम जी का ही नहीं, आप किसी भी देवता को जिनको आप मानते हैं उनका नाम जपिए। तो आप अगर आज से ही भगवान जी का नाम जपने लगते हो तो आगे तक 60 साल 80 साल जब जाओगे तो सोचो कितना ज़्यादा रिटर्न मिलेगा। और ये चीज़ करना ही है आपको। आप किसी भी बूढ़े व्यक्ति को देखेंगे, मैक्सिमम बहुत कम लोग होते हैं जो नास्तिक होते हैं, मानते नहीं हैं, उनको आप कुछ भी समझा लो वो नहीं मानने वाले मैक्सिमम। लेकिन इतने लोग हैं कि जो आगे चल के नाम जपते ही जपते हैं। तो भाई जो चीज़ आपको आगे चल के करना है आज से ही शुरू कर दो, रिटर्न मिलेगा आपको। मैं बताया हूँ कितनी वीडियोस में, जो चीज़ आपको नहीं आता है आप उसको करोगे आप सीख जाओगे। मतलब आप जब चीज़ों को समय देते हो तो समय आपको वो चीज़ देता है। भाई फिर से मैं एग्जांपल दूंगा, आपको सिंगिंग नहीं आ रही है, सिंगिंग किए, सिंगिंग को समय दिए, सिंगिंग आने लगा। आपको फुटबॉल खेलते नहीं आ रहा है, फुटबॉल को समय दिए, फुटबॉल खेले, फुटबॉल आपको आने लगा। पढ़ाई में टेंथ में थे, ट्वेल्थ में थे, जो भी चीज़ आपको नहीं आती थी आपने समय दिया, खूब पढ़ा, बार बार उसको प्रॉब्लम को सॉल्व किया, आपको वो आने लगा। कैसे आया?
आपने उसको समय दिया। यहाँ पे आप ईश्वर को अपना समय दे रहे हैं। अब ईश्वर को आप अपना समय देंगे तो ईश्वर भी तो आपको अपना समय देंगे ना। तो आज से ही, अभी से ही राम नाम राम नाम जपते रहिए, सीताराम सीताराम। आप थोड़ा सा धार्मिक बनिए, भगवान की मर्जी के बिना यहाँ पे कुछ भी, भाई भगवान ने आपको जन्म दिया है। मैं आपको बताना चाहूँगा एक बात, आप कभी सुने नहीं होगे ये बात, मैं मैं खुद ये चीज़ सोचता हूँ। देखिए, जितने भी इंजीनियर्स हुए हैं इस दुनिया में, कुछ कुछ भी चीज़, मान लीजिए ये माइक है, आज ये माइक आया, कुछ दिन बाद इसका अपडेटेड अप अपग्रेड वर्जन आता है। मेरे पास लैपटॉप है, लैप लैपटॉप को अपडेट करते हैं, Camera है, कैमरे को अपडेट करते हैं, जितनी भी चीज़, बाइक हो गई, टेबल हो गई, कुर्सी हो गई, जो भी चीज़, फर्श हो गया, है ना, हम लोग अपडेटेड वर्जन लाते हैं। क्यों क्यों लाते हैं? क्योंकि पिछली वर्जन में कुछ ना कुछ कमी थी, उसलिए अपडेटेड वर्जन आया है। लेकिन हम लोग को भगवान ने, ईश्वर ईश्वर ने हमको बना दिया। दो नाक अगर यहाँ बनाए तो यही हैं, अब चेंज नहीं हो रहा है। दो कान यहाँ बनाए तो कान यही हैं, है ना, सिर यहाँ है तो सिर यही है। जो चीज़ जैसी बन गई है वो चीज़ वैसी ही है। और आप देख लीजिए कहीं भी इतनी सी भी एरर नहीं है। कभी आप देखे हो कि आप आप चल रहे हो, चलते चलते आपके बॉडी के किसी पार्ट से ब्लड निकलने लगा या हड्डी टूट के बाहर निकल गई, ऐसा होता ही नहीं है। बिल्कुल इतनी सी भी एरर नहीं है। लेकिन आप गाड़ी चलाते हैं, चलाते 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 लगता है कभी कि अरे यार पेट्रोल की पाइप निकल गई, कहीं गाड़ी में कुछ प्रॉब्लम आ गई। अपना क्या होता है, अपनी प्रॉब्लम उतनी ज़्यादा नहीं आती। हमारे को क्या होता है, सिर्फ सर्दी, खांसी, बुखार, जुकाम, लीकेज कहीं से नहीं है। आप देखिए पूरी इतनी बड़ी बॉडी है, कभी ऐसा हुआ है कि लीकेज हो गया, अपने आप बॉडी से खून निकलने लगा, अपने आप बॉडी से कहीं से पानी निकलने लगा? नहीं, भगवान की रचना एकदम ज़बरदस्त है, है ना। तो आस्तिक बनिए, पूजा पाठ करिए, सुबह उठिए, सूरज देवता को जल दीजिए, मम्मी पापा के पैर छू के अपने दिन की शुरुआत कीजिए, आपको बहुत बहुत अच्छा फल मिलेगा। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ मिलता हूं मैं आपसे अगली वीडियो में। लाइक कीजिएगा वीडियो को, मेरी सारी वीडियोस देखिए, भले टाइटल कुछ भी हो मेरी वीडियोस का, डिस्क्रिप्शन में वीडियोस की लिंक है, आप एक बार वो सॉन्ग सुन लीजिएगा। श्री राम जी की अमृतवाणी रोज़ सुना कीजिए यार, जब कभी भी टाइम मिले ना भगवान का नाम जपा कीजिए। उसके अलावा डिस्क्रिप्शन में मेरा टाइटल कुछ भी होता है, लेकिन आप वीडियोस देखिए, आपके मन को शांति मिलेगी। मिलिए अगली वीडियो में। I love you. मेरे मन मंदिर में सिया राम राम है, मन मंदिर में दर्पण में सिया राम राम है।